बात लड़कपन से लेकर जवानी तक की है। 31 दिसंबर की शाम हर साल ऐसे ही होती थी। ना मौसम बदलता था, ना अम्मी के हाथ का बना गाजर का हलवा, उसकी मिठास, उसकी रंगत बदलती थी, ना दूरदर्शन पे आने वाले नए साल के कार्यक्रम में कुछ नया होता था। highway की कहानी जब उसने पहले पहल कंसीव की थी तब मुझे बताया था कि highway पिक्चर में ज़्यादा गाने नहीं होंगे, एक आध थीम सॉन्ग होगा जो बीच बीच में चलता रहेगा। अब जब highway बनाने की उसने सोच ली, ना सिर्फ बतौर राइटर डायरेक्टर बल्कि बतौर प्रोड्यूसर भी, तब भी वो इसी बात पे अड़िग था कि इस फिल्म में ज़्यादा म्यूज़िक है नहीं यार। एक शाम हम इम्तियाज़ के ड्राइंग रूम में बैठे यही बात डिस्कस कर रहे थे कि म्यूज़िक नहीं है, लेकिन फिर भी म्यूज़िक डायरेक्टर तो चाहिए। थोड़ा है, कुछ तो है, कम नमक है, लेकिन कम के लिए भी नमक का होना तो बहुत ज़रूरी है। तो कौन म्यूज़िक डायरेक्टर हो? पिछली पिक्चर रहमान सर के साथ की थी, तो एथिकली ये बनता था कि किसी और म्यूज़िक डायरेक्टर को अप्रोच करने से पहले रहमान सर को बता दिया जाए कि पिक्चर में म्यूज़िक नहीं है। तो जैसा कि तय हुआ था, इम्तियाज़ ने रहमान सर को फ़ोन कर दिया और फ़ोन पे कहा, सर बात यह है कि अभी जो पिक्चर बना रहा हूँ उसमें म्यूज़िक बहुत कम है, क्योंकि हम सोच रहे थे कि जब इतनी बात कहेंगे तो बाकी की बात ऑब्वियस है, रहमान साहब समझ जाएंगे। तो उन्होंने कहा ठीक है। और बातों बातों में इम्तियाज़ ने ये भी बता दिया कि ये बड़ी कंपैक्ट पिक्चर है, कम बजट की पिक्चर है, छोटी पिक्चर है। तो रहमान सर ने पूछा कौन प्रोड्यूस कर रहा है? इम्तियाज़ बोला वो सर एक्चुअली मैं ही प्रोड्यूस कर रहा हूँ। रहमान सर ने कहा तो डेफिनेटली मैं ये पिक्चर कर रहा हूँ। और highway जिसमें सिर्फ एक थीम सॉन्ग था, उसमें सात गाने बना दिए हम तीनों ने मिलके। बात लड़कपन से लेकर जवानी तक की है। 31 दिसंबर की शाम हर साल ऐसे ही होती थी। ना मौसम बदलता था, ना अम्मी के हाथ का बना गाजर का हलवा, उसकी मिठास, उसकी रंगत बदलती थी, ना दूरदर्शन पे आने वाले नए साल के कार्यक्रम में कुछ नया होता था। हम ज़मीन पे बिस्तर लगा लेते थे और रज़ाई में बैठ के नए साल का कार्यक्रम देखते थे दूरदर्शन पे, और प्रोग्राम पूरा हो जाता, दूरदर्शन पे बारह बजते और एक इलेक्ट्रॉनिक आतिशबाजी दूरदर्शन पे दिखाई देती। अम्मी किचन में जाती, गाजर का हलवा कटोरी में डाल के लाती और हम सबको हमारे इंटरेस्ट के मुताबिक दुआ देती हुई वो गाजर का हलवे की कटोरी दे देती थी। मैंने अपनी ये याद अपने आठ साल के बेटे को सुनाई और वो मेरी तरफ हैरानी से देखता हुआ बोला, पापा इस साल हम भी नया साल ऐसे मनाएं? उसका कहना था और मेरा मानना, हम दोनों में हाई फाइव हो गया। तो साहिबो उसी तरह से बिस्तर लग गए, दूरदर्शन पे कार्यक्रम शुरू हो गया और मूंगफली का दौर चल पड़ा, गचक का दौर चल पड़ा और हम पूरा एक फील लेने के लिए उस सर्दी का हमने एसी भी पंद्रह डिग्री सेल्सियस पे कर लिया। तो वो दिसंबर की ठंड भी हो गई और वो दूरदर्शन का कार्यक्रम भी हो गया और साथ में वो ज़मीन पे बिस्तर लगे हुए, बहुत बहुत मज़ा आ रहा था। और अचानक तकरीबन सवा ग्यारह बजे के करीब मुझे रहमान सर के स्टूडियो से फ़ोन आया कि irshad सर, अभी रहमान साहब mahivey गाना डब करना चाहते हैं। तो मैंने कहा उसके lyrics तो मैंने दिए हुए हैं, वो तो हैं ऑलरेडी। कहते नहीं lyrics बाकी तो हैं हमारे पास, लेकिन कुछ पोर्शन है जो उन्होंने ऐड किया है, वो हमने अभी मेल किया है आपको, आप प्लीज़ उसके lyrics भेज दीजिए। मैंने ओके कहकर फ़ोन रख दिया और अपने बेटे की तरफ देखा। बेटे की आंखों में सवाल था और होंठों पे जवाब। मैंने कहा बेटा पापा को काम आ गया, थोड़ा सा लिखना है। बेटे ने हल्का सा पॉज लिया और कहा इट्स ओके पापा। मैं तुरंत उठा, अपनी स्टडी में गया, कंपोजिशन देखी, सुनी, समझी और मैं लिखने लगा। मैं बहुत जल्दी कुछ लिख देना चाहता था, दस पंद्रह मिनट के अंदर अंदर।
ताकि मैं वापस वहाँ पहुँच सकूँ जहाँ से आया था। और मैंने 15-20 मिनट में लिख के मेल कर दिया। मेल करने के बाद मैं वापस वहाँ आ गया जहाँ एसी की बनावटी सर्दी थी, दूरदर्शन का आम सा कार्यक्रम था और मेरी असली फैमिली। बेटे ने हैरान होते हुए पूछा, पापा लिख लिया? मैंने कहा, हाँ लिख लिया। वाइफ ने पूछा, क्या लिखा? मैंने जवाब दिया, ये जीना भी ना जीना भी है दोनों का तुमसे ही वास्ता, मैं ही तो हूँ तेरा पता, है दूसरा ना कोई रास्ता, आए मुझ तक वो तुझको जो हो ढूंढता, मेरी खामोशियों में है तू बोलता, ये जीना भी ना जीना भी जो भी हुआ है वो तुमसे हुआ। कई बार ऐसा होता है कि एक तीर से दो निशाने लग जाते हैं। आपको ये जान के बड़ी हैरानी होगी कि mahivey और patakhaguddi दोनों एक ही धुन के दो हिस्से थे। होता यूँ है कि रहमान सर अप्रोच करते हैं जब किसी सिचुएशन को, तो वो दो तरीके से करते हैं। कई बार वो किसी एक शब्द को, मीनिंगफुल शब्द को या फ्रेज को ध्यान में रखते हैं और उसके ऊपर अपनी कंपोजिशन बिल्ड करते हैं। कई बार वो सिचुएशन को डायरेक्ट अटैक करते हैं। ये किसी फ्रेज पे कंपोजिशन को बनाने का मैंने एक उदाहरण आपको, अ, अगर तुम साथ हो का एग्जाम्पल दिया था आपको। अभी मैं बात कर रहा हूँ patakhaguddi के बारे में। सिचुएशन डिस्कस हो रही थी, बातचीत हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि वीरा जो है वो, अ, महावीर भाटी ने किडनैप ज़रूर कर ली है, लेकिन वो महावीर भाटी के साथ एक आज़ादी महसूस कर रही है, एक, एक लिबर्टी महसूस कर रही है, एक उठान, एक उड़ान महसूस कर रही है। वो दुनिया की परवाह से बेखबर है, सोसाइटी का डर नहीं है उसे, और वो अपनी मर्जी से चल रही है।
अब इस सिचुएशन में एक गाना चाहिए था, एक गाना जो लिबर्टी का गाना हो, आज़ादी का गाना हो, एक खुला गाना। अब सिचुएशन डिस्कस हुई, हमने सुना, तो अपने अपने तरीके से हमने काम करने की सोच ली। अब मैंने उस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए कुछ लफ्ज़ लिखने शुरू कर दिए। उस सिचुएशन में कुछ लफ्ज़ पिरोने लगा मैं लिरिकली, और रहमान साहब अपने तरीके से उसमें सुर डालने लगे। एक दिन मुझे कुछ जहन में आया और मैंने रात को तकरीबन बारह साढ़े बारह बजे के करीब इम्तियाज़ को एक मेल किया कि जुगनी रुख पीपल का होई, जिसको पूजे तो हर कोई, जिसकी फसल किसे ना बोई, घर भी रख सके ना कोई। इम्तियाज़ इंडिया में नहीं था उस टाइम पे। तकरीबन दो ढाई घंटे के बाद उसका मेल आया, ओए irshad, ये क्या लिख दिया यार, दिस इज़ वीरा। जैसा मैंने कहा कि जब रहमान साहब किसी सिचुएशन के बारे में सोचते हैं या उस सिचुएशन को म्यूज़िकली इंटरप्रेट करते हैं तो वो गाने को मुखड़े अंतरे की तरीके से नहीं देखते, वो म्यूज़िकली उसको एक्सप्लेन करते हैं, सिचुएशन को डिफाइन करते हैं म्यूज़िकली। तो उस डेफिनेशन में वो धुन कितनी देर की होती है इस बात की कोई परवाह नहीं होती। तो तकरीबन 18-20 मिनट का गाना इम्तियाज़ ने अपनी सिचुएशन के हिसाब से एडिट किया और कुछ टुकड़ों पे मैं लिखता रहा, जैसे कांच कंवारी शर्म उतारी चार पे भारी लागे, या फिर patakhaguddi हाय नशे में उड्डी जाए रे हाय रे। तो एक गाना बन गया। उस गाने में ज़्यादा जो फ्रेज आ रहा था वो था अली अली। गाना बनने के बाद मुझे लगा कि ये गाना patakhaguddi होना चाहिए, क्योंकि ये एक लड़की के दिल का बयान है, क्योंकि ये गाना उसकी उड़ान के बारे में है, उसकी उठान के बारे में है, उसकी शरारतों के बारे में है। nooransisters का ये गाया गाना patakhaguddi के नाम से आपके सामने आ गया। एक इंसान जिसको ज़िंदगी की मुश्किलों ने पत्थर बना दिया हो, जहरी और जालिम बना दिया हो, लेकिन उसके दिल में झरने की तरह एक धुन बहती हो, तो वो महावीर भाटी बन जाता है।
जिसकी ज़बान पे गाली है और दिल में लोरी है। इस लोरी को बहुत नाजुक होना था, बहुत कोमल होना था, बहुत इमोशनल होना था और बहुत पाक होना था। इस लोरी को सच्चा और सुच्चा होना था, इस लोरी को पुरअसर होना था, इस लोरी को सीधा दिल से निकलना था और दिल पे ही असर करना था। इस लोरी को चांदनी की तरह सफ़ेद होना था और रात की तरह खामोश। मोहब्बत की उम्मीद के महीन और नाजुक धागे में पिरोए जाने थे इसके शब्द। इसे ऐसा होना था जिसे सुनने के बाद सिहरन भी पैदा हो और सुकून भी मिले। इसे ममता में डूबा होना था, पवित्र होना था। इसे उस सपने की तरह होना था जो सपना हर माँ अपने बच्चे के लिए देखती है। बड़ा मुश्किल काम था ये, बहुत ही मुश्किल काम था। रहमान साहब ने धुन भेज दी थी और धुन इतनी मीठी थी कि सुनने के बाद ज़बान मीठी हो गई। अब बारी मेरी थी। मैंने कुछ दिन सोचा और कुछ दिन सोचने के बाद मुझे दो लफ्ज़ ध्यान में आए, सूहा और साहा। सूहा साहा राजस्थान और पंजाब के बॉर्डर एरिया में जिस तरह की डायलेक्ट बोली जाती है, उस डायलेक्ट के दो शब्द हैं। आप में से उस समय कुछ दोस्तों ने मुझसे पूछा था कि सूहा साहा के अर्थ क्या हैं, क्या मतलब है इनका। सूहा का मतलब है लाल और साहा का मतलब है खरगोश यानी रैबिट। माँ अपने बच्चे को रेड रैबिट, लाल खरगोश कह रही है, सूहा साहा अम्मा का। मैंने जब ये बात highway के director of photography Anil Mehta साहब को बताई तो वो मेरी बात सुन के हंसने लगे। उन्होंने कहा, irshad यार, तुम कुछ भी वर्ड कॉइन कर लेते हो और फिर कुछ भी मतलब बता देते हो उसका। मुझे उनको कन्विंस करने में टाइम लगा कि अनिल सर, सूहा और साहा वाकई राजस्थानी और पंजाबी में शब्द हैं। तो अब एक वो ड्राफ्ट सुन लीजिए जो सूहा साहा अम्मा का तक पहुंचने से पहले मैंने लिखा था। लाल मेरे मत रुसना रोना, लाल मेरे सो जाना।
लाल मेरे मत रुसना रोना, लाल मेरे सो जाना, लाल मेरे बस हंसना गाना, लाल मेरे सो जाना। चांदी की रे थालियों में देसी घी की चूरियां, मीठी खीर मेवे वाली मैदे की रे पूड़ियां, पेट भर खानी हमने मखमल बिछानी हमने, पेट भर खानी हमने मखमल बिछानी हमने, सुपने में खो जाना लाल मेरे सो जाना। नैनों की बनेरियों से टुकर टुकर नींद झांके, साटन का कुर्ता तेरा चांदी के रे बटन टांके, मांगरी से चंदरी मैना अम्मा ने कुर्ता ना देना, मुन्ने के कुर्ता वो पाना, लाल मेरे सो जाना।